सो SCIENCE MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ऑल इंडिया के NURSING वालों के लिए यूपीपीएससी STAFF NURSE की तरफ से बिग अलर्ट यहाँ पे रहने वाला है, क्योंकि यहाँ पर फॉर्म का अंतिम मौका है। तो जिन्होंने फॉर्म अप्लाई नहीं किया है तो फॉर्म अप्लाई कर देना, अभी भी आपके पास मौका है। यहाँ पर ये परमानेंट भर्ती रहने वाली है और ख़ुद आप देख सकते हो सैलरी आपका बहुत ही शानदार यहाँ पे रहने वाला है। ये देखिए आप नोटिफिकेशन में देख पा रहे होंगे एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक आपको यहाँ पर सैलरी मिलेगी और फॉर्म का फीस नाम मात्र यहाँ पे रहने वाला है, जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। बहुत ही कम फॉर्म की फीस है और बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर आपका सैलरी रहने वाला है। तो ये VACANCY ऑल इंडिया के कैंडिडेट भर सकते हैं, चाहे वो राजस्थान के, मध्य प्रदेश के है, यूपी के है, बिहार के है, आप कहीं के भी हो फॉर्म भर सकते हो। एक बार फिर से यूपीपीएससी STAFF NURSE ने इंडिया NURSING वालों को अलर्ट किया है। तो चलिए देख लेते हैं न्यूज। जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे यूपीपीएससी ने STAFF NURSE के 27 पदों के लिए मांगे आवेदन, 1 जनवरी तक अवसर। और यहाँ पर योग्यता, आयु सीमा, वेतन, आवेदन शुल्क है ना, चयन का प्रक्रिया सब उन्होंने बता रखा है। तो चलिए, और देखो डेट भी बढ़ सकती है। अब यहाँ पर क्या-क्या आपकी शैक्षणिक योग्यता रहेगी, क्या आयु रहेगी। आयु तो इन्होंने क्लियर कर दिया कि 21 से 40 वाले फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। और इसका नोटिफिकेशन मैं आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे भी दिखा दूँगा और आपको फॉर्म अप्लाई करके भी दिखा दूँगा कि आप घर बैठे कैसे फॉर्म भर सकते हो यूपीपीएससी STAFF NURSE का। तो पहले इसका नोटिफिकेशन देख लो। और यहाँ पर देखो मेल और फीमेल दोनों के लिए मौका रहने वाला है। सो यहाँ पर इनका फ़र्ज़ था अलर्ट करना, तो इन्होंने अलर्ट कर दिया न्यूज़ के माध्यम से और SCIENCE MKS के माध्यम से आपको अपडेट यहाँ पर मिल गया। अब चलो इसका नोटिफिकेशन देख लेते हैं। ये रहा इसका पूरा अपडेट, जहाँ पर STAFF NURSE मेल और STAFF NURSE फीमेल जैसा कि देख पा रहे होंगे, और पे स्केल आप देख सकते हो। और फॉर्म का पीस यहाँ पर कैटेगरी वाइज मेंशन है कि अनरिजर्व्ड का, और जो एस सी एस टी वाले हैं उनका आप देख सकते हो एक सौ पच्चीस रुपये जो अनरिजर्व्ड में आते हैं, ठीक है। और जो एस सी एस टी वाले उनका पैंसठ रुपये पच्चीस रुपये रहने वाला है, ना मात्र आपका रहने वाला है। और एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर साफ-साफ उन्होंने मेंशन किया हुआ है। ये देखिए, ये आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन, आपने यहाँ पर हाई स्कूल से, यानी कि जो आपका टेंथ है ना उसमें आपका साइंस होना चाहिए, ट्वेल्थ में कोई सा भी सब्जेक्ट हो कोई दिक्कत नहीं है। बाकी NURSING की डिग्री आपके पास होना चाहिए, यूनानी, ठीक है। इसके अलावा हिंदी और इंग्लिश में दे रखा है देखो इन्होंने पूरा का पूरा अपडेट। और ये तो मैं टेलीग्राम पे भी डाल दूँगा, टेलीग्राम का जो लिंक है वो नीचे दे रखा है।
वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। एज लिमिट यहाँ पे भी आप देख लो, ये देखिए 21 से 40 और एज में आपको रिलैक्सेशन भी मिलेगा। थोड़ा सा और स्क्रॉल यहाँ पे कर लेते हैं, स्क्रॉल डाउन, ये देखिए ये पूरा का पूरा यहाँ पर NURSING STAFF NURSE यूनानी। बाकी इसका सिलेबस है ये, जो इसका एग्ज़ाम होगा उसका सिलेबस, इसके अकॉर्डिंग आपको तैयारी करनी होगी। तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको ले चलते हैं। अब यहाँ पर देखो, अगर आप घर बैठे अपने मोबाइल से अप्लाई करना चाहते हो तो इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर यूपीपीएससी की जो ऑफिशियल साइट है इस पर आना होगा। ये देखिए U P P S C dot U P dot N I C dot in, link Telegram पे भी डाल देंगे इस वेबसाइट का, और ये इस प्रकार की ओपन हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर आप बोलेंगे कि ये ओपन होने के बाद आगे क्या करना है, तो नीचे आपको स्क्रॉल करते जाना है, नोटिफिकेशन का ऑप्शन दिखेगा। फिर यहाँ पे आपको step for O T R based application ये आपको दिखाई देगा, और इसमें नीचे आपको सेकंड नंबर पे दिखाई देगा अप्लाई फॉर पोस्ट। ये देखो आप, अप्लाई फॉर पोस्ट पे आपको क्लिक करना है। जी हाँ बिल्कुल, चलिए मैं कर लेता हूँ यहाँ पर अप्लाई फॉर पोस्ट पे क्लिक। ये इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। जितनी भी पोस्ट है, जिनके फॉर्म स्टार्ट है, सब आप यहाँ पर देख सकते हो। फॉर्म का देखो यहाँ पर डेट अभी रहने वाला है, मौका है आप लोगों के लिए, है ना। पीस का तो एक का ही रहेगा आपका जनवरी का, लेकिन फॉर्म का 4 जनवरी तक आप अप्लाई कर सकते हो, है ना। तो मौका है। और एक ग्रीन ग्रीन में आपको अप्लाई का ऑप्शन यहाँ पर दिख जाएगा। तो ये ग्रीन में जो अप्लाई है, और ये NURSING STAFF NURSE इधर देख लो आप, स्टार्टिंग डेट क्लोजिंग डेट यहाँ पर देख लो। अब यहाँ पर देखो अप्लाई पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक होने के बाद ये इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जिसमें परीक्षा का नाम, डेट ऑफ यहाँ पर पूरा आ जाएगा, मतलब ठीक है। और ये मेल के लिए फीमेल के लिए देख लो आप, सैलरी नंबर 1 आपकी 1,42,000। और यहाँ से आपको फिर ऑथेंटिकेट विथ ओ टी आर इस पर आपको क्लिक करना होगा। तो चलिए क्लिक यहाँ पर हम कर लेते हैं। जैसे हमने क्लिक किया, ये इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पर ओपन हो गया। नीचे अब हमको स्क्रॉल करना होगा। ये देखिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिशन। तो चलिए यहाँ पर इस पर क्लिक हम कर लेते हैं, ओ टी आर सर्विस, ठीक है। तो इस पे आपको क्लिक करना है। You have complete O T R अगर है तो यस कर देना है, नहीं तो नो कर देना है, ठीक है। और ये आपको फिर क्या करना है, अब ये ओ टी आर नंबर आपको डालना है। अब यहाँ पे ओ टी आर अगर नहीं है तो फिर नो आपको करना होगा, है ना। और click to get O T R number, तो ये इस प्रकार से आप ओ टी आर प्राप्त कर सकते हो। कंप्यूटर पे जो सेंटर होते हैं वहाँ पे भी फॉर्म भरवा सकते हो, साइबर कैफे पे, है ना।
और सबसे पहले तो आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा ओटीआर के लिए, लॉगिन, वेरीफाई, फिर आपका डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। तो ये पूरा प्रोसीजर है कि ओटीआर के लिए सबसे पहले तो ईमेल, मोबाइल नंबर यहाँ पर चाहिए, फिर एप्लीकेंट का नाम चाहिए, जेंडर चाहिए, father's name, date of birth, ये डिटेल आपको देनी होगी। फिर यहाँ पर लॉगिन का ऑप्शन आता है, ठीक है। रजिस्ट्रेशन के होने के बाद लॉगिन, फिर आपका डिटेल वेरीफाई करना होगा, है ना। इस प्रकार से आपको ये भरना है। तो सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करो, और रजिस्ट्रेशन कैसे करना है ये पूरा फॉर्म यहाँ पर देख लो, लिंक मैं डाल दूंगा टेलीग्राम पे। और इसी तरीके से सारा आपका जो डॉक्यूमेंट्स है उसी के हिसाब से फिर आपको ये फॉर्म भरना है। आप अपने मोबाइल में भी ये काम कर सकते हो। अगर आप साइबर कैफ़े पे जाके भरवाना चाहते हो तो वहाँ पे भी भरवा सकते हो, बट उससे पहले नोटिफिकेशन को अच्छे से देख लेना। जी हाँ बिल्कुल, ये यूपीपीएससी का जो नोटिफिकेशन है जिसमें इन्होंने मेंशन किया हुआ है कि नंबर ऑफ पोस्ट मेल के लिए टू, फीमेल के लिए ट्वेंटी फाइव है ना, इसको अच्छे से देख लेना। और फॉर्म का पीस मैंने आपको बता दिया। इसके अलावा आपको फोकस करना है एजुकेशन क्वालिफिकेशन पे कि आपका स्टाफ नर्स यूनानी होना चाहिए, यूनानी, ठीक है। और फिर यहाँ पर एग्ज़ाम का पैटर्न देख लेना आप, एग्ज़ाम का पैटर्न कि एग्ज़ाम का पैटर्न क्या रहेगा वो भी यहाँ पर इन्होंने बता रखा है। तो यहाँ पर देखो आप, ये स्टाफ नर्स का पूरा है प्रश्न पत्र स्टाफ नर्स यूनानी का, है ना, एटी फाइव का रहेगा, दो घंटे का रहेगा, है ना। पूरा इसमें देख लो आप, सिलेबस भी इन्होंने दे रखा है। तो काफ़ी बड़ा pdf है, नोटिफिकेशन है, और अच्छा मौका है यूपीपीएससी स्टाफ नर्स में अप्लाई करने का। लिंक टेलीग्राम का नीचे दे रखा है, उस पर अपडेट में डाल दूंगा। फिर भी कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट करके बता देना। एप्लीकेशन का और टेलीग्राम का लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन में।